आज है नंबर इस फोन का जो है Redmi Note 12 Pro 5G। जय हिंद जी, क्या हाल है जी। वैसे काफी सिमिलर है Redmi Note 12 Pro Plus 5G के, लेकिन हाँ भाई इसकी प्राइसिंग आ चुकी है, इसकी प्राइसिंग हमें पता है। अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें सिक्स जीबी रैम और वन ट्वेंटी एट जीबी स्टोरेज से शुरू होगा, twenty four triple nine price है और एट जीबी के साथ आपको मिलेगा ट्वेंटी सिक्स ट्रिपल नाइन। तो मेरे ओपिनियन में प्राइसिंग भाई इस बार मुझे ज्यादा लगा, लेकिन हाँ ये भी कहना चाहूंगा कि जैसे आईसीआईसीआई कार्ड पे थ्री थाउजेंड का डिस्काउंट है और अगर डिस्काउंट प्राइस के हिसाब से देखा जाए ट्वेंटी वन ट्रिपल नाइन तो फिर इसका प्राइसिंग सही लगता है, लेकिन कार्ड आपके पास होना चाहिए, नहीं है तो आपको मैनेज करना पड़ेगा, किसी जानकार के पास है कुछ ऐसा सोच के। तो ये था मेरा ओपिनियन। और अगर कार्ड डिस्काउंट के साथ प्राइसिंग क्यों ठीक है उसके पीछे देखो मैं बताता हूँ आपको। जैसे मैंने कहा ये फोन काफी सिमिलर है Redmi Note 12 Pro Plus के, दो चीजें अलग है और तीसरी चीज इंपॉर्टेंट है, सब्सक्राइब अगर आप नए हैं चैनल पे। बिना ज्यादा टाइम लिए मैं इसकी क्विकली आपको दिखा देता हूँ बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलने वाला है। तो बॉक्स के अंदर एक आपको ट्रांसपेरेंट कवर मिलता है, 67 वोल्ट का एक फास्ट चार्जर मिलता है और साथ में type A to type C cable. So पहला फर्क ना वही बॉक्स में दिख जाता है, ये 67 वोल्ट का चार्जर है। प्रो प्लस के अंदर 120 वोल्ट का चार्जर मिलता है जो कि काफी फास्ट है, जाहिर सी बात है। लेकिन सही बताऊं 67 वोल्ट का भी चार्जर बहुत फास्ट होता है। सो, मेरे हिसाब से 67 वोल्ट के साथ 5000 mAh की बैटरी दे रखा है Redmi Note 12 Pro में, बढ़िया कॉम्बिनेशन है यहाँ पे। मतलब पहला फर्क इतना मैटर नहीं करता मेरे लिए तो। बाकी अगर फिजिकली बात करें ना तो जैसे Redmi Note 12 Pro Plus में चीजें दी गई यहाँ भी सिमिलर सी मैच करती हैं, लेकिन हाँ Redmi Note 12 Pro जो है ये ये बॉक्सी डिजाइन के साथ आता है और मैट फिनिश के साथ दिया हुआ ये मुझे अच्छा लगा। जो साइड में जो फ्रेम है ये प्लास्टिक या फिर पॉलीकार्बोनेट है, बैक साइड लेकिन ग्लास दिया हुआ है और इसका वेट बैलेंस भी सही है भाई, 187 ग्राम का फोन है ये। बाकी यहाँ भी आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर मिल जाएगा डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ, आईआर ब्लास्टर मिल जाएगा ऊपर, 3.5 mm का जैक भी दिया गया भाई हाई रेज ऑडियो का सपोर्ट के साथ, और 5G ready है, 10 5G बैंड के साथ आता है। और अगर आप फ्रंट से देखोगे तो इसके डिस्प्ले में ऐसे कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया Redmi Note 12 Pro Plus के कंपैरिजन में, क्योंकि यहाँ पर भी आपको 6.67 इंच की फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज का ये डिस्प्ले, और ये डिस्प्ले भी 10 बिट डिस्प्ले है जो कि एक एमोलेड है। अब 10 बिट होने की वजह से, एमोलेड डिस्प्ले होने की वजह से कलर्स काफी अच्छे आते हैं। साथ में ये डिस्प्ले भी जैसे नेटफ्लिक्स पे चेक करें तो H D R ten, Dolby Vision, Widevine L one, इन सबके सपोर्ट के साथ आती है। बाकी हाँ फिंगरप्रिंट स्कैनर यहाँ पे सिमिलर ये साइड में दिया हुआ फिजिकल बटन वाला है, अंडर डिस्प्ले नहीं है, तो ये सेम है। जब प्रो प्लस में यही था तो इसमें यही होना था, जाहिर सी बात है। प्रोटेक्शन यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास 5 की मिलती है और डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है वो है 900 निट्स। डिस्प्ले ब्राइट फील होती है, मैं आउटडोर में चेक कर रहा हूँ, कई दिनों बाद धूप निकली है वैसे तो। सिमिलर डिस्प्ले है वही जो Xiaomi भाई प्रो एमोलेड बोलता है। और परफॉर्मेंस के लिए भी यहाँ पे वही प्रोसेसर मिलता है जो कि आपको प्रो प्लस में मिलता है। दूसरा फर्क अभी बताता हूँ क्या है। जैसे यहाँ पे Dimensity 1080 processor मिलेगा, L P D D R four X RAM मिलेगा, U F S two point two storage मिलता है। बीजीएमआई गेमिंग की बात करें स्मूथ पे आपको एक्सट्रीम की सेटिंग मिलेगी 60 एफ पी एस, बाकी पे 40 एफ पी एस। अब proper specially gamers targeted phone नहीं है, बट इसका गेम प्ले अच्छा निकल के आता है। अगर आप कैजुअल गेमर हो, अच्छी गेमिंग करना चाहते हो, बढ़िया काम संभाल देगा आपका।
परफॉर्मेंस वगैरह की बात करें तो यहाँ पर जैसे सिमिलर सा एक्सपीरियंस देखने को मिलता है, जैसे मैंने Redmi Note 12 Pro Plus में देखा था, क्योंकि हार्डवेयर सिमिलर है ना यहाँ पे। यहाँ पर भी आपको MIUI 13 मिलता है, एंड्रॉइड 12 बेस्ड। यहाँ पर भी मैं यही कहना चाहूंगा एंड्रॉइड 13 होना चाहिए था, लेकिन हाँ MIUI 14 का अपडेट जल्द मिल जाएगा। दो एंड्रॉइड अपडेट मिलेंगे, चार साल का सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा और MIUI पहले से लाइट हो चुका है, ब्लोटवेयर पहले से कम हो चुके हैं, अभी भी है बट कम हो चुके हैं, एड्स वगैरह देखने को भाई नहीं मिल रहे हैं, चीजें थोड़ी उलट सी गई है। रियलमी में भी अभी, मतलब मैं कोई कंपेरिजन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये तो पॉइंट आया तो बता रहा हूँ, रियलमी में अभी ब्लोटवेयर बढ़ रहे हैं, इनमें घट रहे हैं। टाइम के साथ चीजें कैसे उलट जाती है ना। ओके, सो आपके डे टू डे लाइफ के परफॉर्मेंस सही कर लेगा, उसके लिए कैपेबल प्रोसेसर है। अब जो चार्जर के अलावा मैं आपको दूसरा फर्क दिखा रहा था ना, वो फर्क पता क्या है? इसके पीछे जो कैमरा देख रहे हो आप, Redmi Note 12 Pro Plus में 200 मेगापिक्सल का मेन कैमरा था, इसके अंदर आपको मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का मिलेगा, लेकिन सेंसर बढ़िया है, सोनी का सेंसर है ये, Sony IMX 766, OIS का सपोर्ट मिलेगा। बाकी कैमरा सिमिलर है, जैसे 8 megapixel ultra wide, 2 megapixel macro, 16 megapixel selfie. और रिजल्ट की बात करें तो ये कुछ फोटोज आपके सामने अलग अलग कंडीशन की जो मैंने फोटोज क्लिक करके देखी। अगर इस फोन को, जैसे इसका जो प्राइस है अंडर 24, 25 आपको मिलेगा ऑफर वगैरह के साथ, तो इसकी फोटोज ठीक लगती हैं। मल्टीपल फोटोज मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। हाँ, अल्ट्रा वाइड एंगल की जो फोटोज है डे लाइट में ठीक आती है, लो लाइट में सॉफ्ट हो जाती है। सेल्फी की फोटोज अच्छी आती है, लेकिन यहाँ पर भी मैंने वही नोटिस किया कि जो मतलब फोटोज के पीछे डायनेमिक रेंज है, इसको अपडेट से इंप्रूवमेंट की जरूरत है। बाकी यहाँ पर भी आपको जो 1080p 30 FPS पे EIS OIS दोनों का सपोर्ट मिलता है और 1080p 60 या फिर 4K 30 तक जा सकते हो। यहाँ पर आपको EIS देखने को नहीं मिलेगा।
बाकी सेल्फी में 1080p 30 FPS और 60 FPS दोनों का ऑप्शन मिलेगा। और ऑडियो का अंदाजा आपको कुछ ऐसा लग जाएगा जो इसी से इस टाइम मतलब शूट हो रही है और रिकॉर्ड हो रही है।
बाकी डेफिनेटली इस फोन को भी मैं ज्यादा टेस्ट नहीं कर पाया हूं। अब आपके लिए एक सवाल है, एक फोन का मैं रिव्यू करूंगा, सिमिलर प्रोसेसर है, दो डिफरेंसेस मैंने आपको बता दिए, लेकिन Redmi Note 12 Pro Plus या फिर Redmi Note 12 Pro में से किसका रिव्यू आप चाहते हैं वो कमेंट करके बताइए। फाइनली इन दोनों फोन में चार्जिंग का डिफरेंस दिखा और कैमरा सेंसर का डिफरेंस दिखा। कैमरा रिजल्ट्स काफी क्लोज आते हैं भाई एक दूसरे के एग्जैक्टली, लेकिन जैसा मैंने कहा रिव्यू अगर आप बताओगे तो मैं एग्जैक्ट डिफरेंस भी बता दूंगा। और जैसा मैंने कहा चार्जर वाला डिफरेंस मेरे लिए इतना बड़ा नहीं है भाई, 120 वोल्ट जो होता है डेफिनेटली बहुत ज्यादा फास्ट है, लेकिन 67 वोल्ट भी काफी फास्ट है। तो बेसिकली Redmi Note 12 Pro भी अच्छे डिस्प्ले के साथ आता है और Dimensity 1080 इस प्राइस के हिसाब से सही है प्रोसेसर। तो इस हिसाब से देखा जाए भी अगर ऑफर वगैरह आप ले लेते हैं तो इस हिसाब से भाई मैंने इसलिए कहा था इसका प्राइस मुझे ठीक लगा। बाकी आप बताओ आपका क्या कहना है इस सीरीज के बारे में, ताकि भाई हम लोग और वीडियो पे काम कर सके। और वीडियो पसंद आए तो मतलब एक काम आपको भी करना है, लाइक शेयर और नए चैनल पे सब्सक्राइब करने का। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। अपने को चाहिए फुल सपोर्ट दोस्तों, सब्सक्राइब करिए प्लीज।